नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. और आज के इस कार्यक्रम की खासियत ये रहेगी कि आज जो हम आपको राशिफल बताएंगे, इसकी सकारात्मक ऊर्जा पूरे दिन आपका रमणीक बना देगा। ऊर्जा ही है जो हर प्रकार से आपकी जिंदगी को शुभ बनाता है। ऊर्जा, शक्ति, नकारात्मक सकारात्मक, हमारे आपके बीच सकारात्मक ऊर्जा का अनवरत प्रवाह चलता रहता है। ये सकारात्मक ऊर्जा बस महसूस किया जा सकता है। तो इस सकारात्मक ऊर्जा के प्रवाह को आप पूरी तरह से एंजॉय करिएगा। इस सकारात्मक ऊर्जा के साथ आप अपने आप को बहने दीजिएगा। इस सकारात्मक ऊर्जा का जिस तरह से सेवन कर सकते हैं, यहीं से आपको पूरे दिन चैतन्यता प्राप्त होने वाली है। आज का एक बड़ा डिफरेंट विषय हमने लिया है ठीक 11 बजे के कार्यक्रम ज्योतिष जरा हटके में। क्या है वो विषय? यूथ को समर्पित वो विषय है, खास तौर पर जो हमारे युवा वर्ग के लोग हैं, लड़के और लड़कियां दोनों के लिए है। वो कौन सा योग होता है कि कोई स्त्री, लड़की, पुरुष या लड़का, हर एज वर्ग के लिए जो बालिग हैं, किसी से सेक्सुअली अट्रैक्ट होता है। यह भाव किसके अंदर प्रमुखता से आ जाती है, आ जाता है, ये आज का हमारा विषय रहेगा। ठीक 11 बजे ज्योतिष जरा हटके देखना ना भूलिएगा। और हाँ, 21-22 बनारस कंफर्म हो चुका है, होटल वगैरह की बुकिंग हो गई है 100%। और 23-24 लखनऊ 100% और 29, 30, 31 अमृतसर 100%। इन सभी शहरों में जो भी मिलना चाहता है या कल्चर वैली फ्रेंचाइजी लेना चाहता है, एक नए स्टार्टअप से हमारे साथ जुड़ना चाहता है, आप सबका हम अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं। नंबर्स आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं, कॉल कर सकते हैं और मिलने का समय ले सकते हैं। चलिए बात कर लेते हैं अब आज के panchang की। तिथि है वैशाख शुक्ल पंचमी, चंद्रमा मिथुन राशि में।
नक्षत्र, माफ कीजिएगा, गड़बड़ हुआ, षष्ठी वैशाख माह शुक्ल पक्ष षष्ठी तिथि, मिथुन में चंद्रमा सुबह 8:35 तक, इसके बाद कर्क राशि में प्रवेश, नक्षत्र पुनर्वसु, योग रहेगा शूल, तदनुसार दिनांक 10 मई दिन शुक्रवार। शुक्रवार को राहु काल सुबह दस बजकर तीस मिनट से लेकर के बारह बजे तक। राहु काल में नए और शुभ काम का आरंभ कतई नहीं किया जा सकता है, अन्यथा वो सारे काम आपके बिगड़ जाते हैं। और गुलिक काल का समय रहेगा सुबह सात बजकर तीस मिनट से नौ बजे तक। गुलिक काल में सारे काम बन जाते हैं, जो भी करना चाहें आप कर सकते हैं। मेष से लेकर के मीन तक का आज का सकारात्मक ऊर्जा से भरपूर राशिफल आपके साथ अब हम शेयर करने जा रहे हैं। आप इस कार्यक्रम को दबाकर शेयर कर सकते हैं, अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कर सकते हैं। आप सबके व्हाट्सएप पर हजारों की संख्या में लोग होते हैं, बहुत सारे ग्रुप्स आप लोग ज्वाइन किए रहते हैं। कहीं सुप्रभात ग्रुप होता है, तो कहीं ज्योतिष ग्रुप होता है, तो कहीं गीत संगीत ग्रुप होता है, तो कहीं फैमिली ग्रुप होता है, तो कहीं फ्रेंड ग्रुप होता है, तो कहीं बिजनेस ग्रुप होता है, तो कहीं सोसाइटी ग्रुप होता है। तमाम तरह के ग्रुप्स बनाते हैं। अच्छा भी है, अच्छे विचारों का आदान प्रदान होना चाहिए। मित्रों, इस कार्यक्रम को हमारे 5 कार्यक्रम पर डे आप लोगों तक पहुंचते हैं। ये सभी कार्यक्रम आप लोग अपने ग्रुप्स में जरूर शेयर, शेयर किया करें। बहुत आसान है, जहां वीडियो देखते हैं आप लोग वहीं पर एक कोने में शेयर बटन होता है। नहीं आपको जानकारी है तो किसी जानकार से पूछ लीजिए। जैसे वीडियो खोलते हैं आप लोग, बस उस शेयर बटन को क्लिक करें, कॉपी करें वहां से और अपने ग्रुप में जाके पेस्ट करें। तो आइए अब बात कर लेते हैं सबसे पहले मेष राशि वालों के लिए कि आपका पूरा दिन आज का कैसा बीतने वाला है। मेष राशि, शिक्षा क्षेत्र में आज उपलब्धियों का दिन कहा जा सकता है। अवरोधों से बाहर निकल आएंगे आप, मन लगेगा पढ़ाई में। जो रुकावटें पहले से थी उन रुकावटों से बाहर निकलेंगे। दोस्त यार आपकी मदद के लिए आगे आएंगे। बिजनेस के मामले में आज का दिन थोड़ा सा कष्टप्रद हो सकता है। चंद्रमा का दो दो राशियों में आज संक्रांति है, मिथुन में फिर कर्क में, तो बिजनेस आज उठापटक वाला रहेगा। निवेश से बचने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति ठीक रहेगी। प्राइवेट सेक्टर में आ रही बाधाएं दूर हो जाएंगी। हो सकता है कि आज बॉस आपसे प्रसन्न हो जाए, कुछ काम आपको दे सकता है, किसी विशेष काम में आप लग सकते हैं। हो सकता है कि कुछ बड़े पदभार भी आपको प्राप्त हो जाए। मेष राशि, दिनांक 10 मई, दिन शुक्रवार। सरकारी क्षेत्र, सरकारी क्षेत्र की स्थिति डामाडोल रहेगी। बॉस के साथ नोकझोंक हो सकता है। संभावना यह भी है कि बॉस अकस्मात आपके लिए परेशानी का सबब बन जाए। दाम्पत्य जीवन, आज पति पत्नी सुलझेंगे, रिश्ते को सुलझाएंगे। जो कहा सुनी थी, जो इधर उधर की बातें थी, उन बातों से भी आज बाहर निकलने का आपका अवसर आपको प्राप्त हो रहा है। मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए आज का दिन, दिनांक 10 मई का दिन, एक और सकारात्मक कार्य करेगा कि ससुराल पक्ष से जो युद्ध चल रहा था वो आज दूर करने का प्रयास सफल होगा। लव लाइफ की स्थिति सामान्य है, अच्छी है, समर्पण रहेगा, भावनात्मक रूप से एक दूसरे के साथ समर्पित रहेंगे, परिस्थितियां बहुत अनुकूल रहेंगी। उपाय क्या करना चाहिए आपको? अगर आपकी राशि मेष है तो आपको बहुत शुभता के साथ स्वास्थ्य का ध्यान रखना है, खास तौर पर कमर दर्द को लेकर के आज गंभीर रहिएगा। उपाय के तौर पर हरी सब्जी आज किसी जरूरतमंद को दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज आलस्य नहीं करना है। हरा रंग शुभ है, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है, सिक्सटी सेवन। वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए आज के दिन को बेहतर करने का एक शुभ अवसर प्राप्त हो रहा है। आज का दिन शिक्षा क्षेत्र में नए आयाम टच करने का है। आज नई जगह पे एडमिशन आदि भी करा सकते हैं आप। वृषभ राशि। व्यापार। व्यापार में उठापटक बढ़ सकता है। बिजनेस की कुछ परिस्थितियां अचानक से परेशान कर सकती हैं। हो सकता है कि बिजनेस आज सोच समझकर करना भी भारी पड़ जाए। धन आपका वापस आ जाएगा। वृषभ राशि, दिनांक 10 मई। प्राइवेट सेक्टर, महिला मित्र की मदद से नौकरी में आज स्थायित्व आएगा, स्टेबिलिटी आएगी। धन बढ़ रहा है, अक्षय तृतीया का उपाय काम कर रहा है। वृषभ राशि, सरकारी क्षेत्र, उठापटक है भैया, यहां बॉस बिल्कुल भी नाराज हो सकता है। आज विचार विषम रहेंगे, लेकिन परिस्थितियों को सम करने की कोशिश कामयाब होगी। दाम्पत्य जीवन खुशी रहेगी आज, अंदर से रहेगी। प्रसन्नता को आप मुखरित कर सकते हैं, प्रसन्नता को आप एंजॉय कर सकते हैं, जी सकते हैं।
वृषभ राशि, आज का दिन धनात्मक है, सकारात्मक है, उन्नतिदायक है। दाम्पत्य जीवन हर तरह से आपके लिए फेवरेबल रहेगा। लव लाइफ में आज शादी की चर्चा टाल देनी ही बेहतर है, क्योंकि आज लड़की या लड़का अगर देखने दिखाने का कार्यक्रम बनेगा तो उसमें कुछ दिक्कत आ सकती है। वृषभ राशि, क्या स्वास्थ्य की स्थिति रहेगी? आंख की तकलीफ आज परेशान करेगी। द्वितीय भाव में आपको बताया ही था मैंने, मंगल राहु आ गया है। आज वृषभ राशि वालों के लिए कुछ और प्रतिकूलताएं आ सकती हैं, सावधान रहने की आवश्यकता है। वृषभ राशि, क्या करना चाहिए आपको? वृषभ राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा करने के लिए दाहिने हाथ की, बाएं हाथ की छोटी उंगली में, बताइए उठाया हूं बायां हूं बोल रहा हूं दाहिना, आपके एस्ट्रो फ्रेंड भी ना कुछ भी, तो बा, <laughs> बाएं हाथ की छोटी उंगली में लाल धागा एक बांध लीजिएगा पूरे दिन के लिए, अगर आपकी राशि वृषभ है। और क्या नहीं करना है आज, आज खुद से बहुत ज़्यादा बड़बोलापन मत दिखाइएगा। शुभ रंग आपके लिए आज लाल है, भाग्य प्रतिशत उनसठ। मिथुन राशि, शिक्षा क्षेत्र में आज हर प्रकार से सकारात्मकता रहेगी। आज शिक्षा क्षेत्र में इंटरव्यू वगैरह में सफलता मिलेगी। खूब मन लगाकर पढ़ाई करेंगे, जो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। व्यापार, व्यापार में आज उठा पटक रहेगा। बिजनेस में आज पैसा फंस सकता है। कोई दोस्त आज आपको चीट कर सकता है। आज कहीं बिजनेस की कोई बड़ी डील फेल हो सकती है, सावधान रहिएगा। मिथुन राशि, 10 मई, प्राइवेट सेक्टर, नौकरी में आज बदलाव है। शाम चार बजे के बाद इंटरव्यू में सफलता मिलेगी। बॉस आपसे प्रसन्न रहेंगे। किसी अजनबी के द्वारा मिली मदद रंग दिखाएगी। मिथुन राशि, मिथुन राशि के लिए सरकारी क्षेत्र ठीक है, स्थिति बम बम रहेगी, मेहनत सफल है, हर प्रकार की सकारात्मक ऊर्जा आपके साथ है। सरकारी क्षेत्र में अवार्ड मिल सकता है, नया कार्य सौंपा जा सकता है। मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों के लिए आज के दिन को और अच्छे से जीना शुभ रहेगा। दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी आज तालमेल बैठा लेंगे। पुरानी लड़ाई आज समाप्त हो सकती है। दोपहर तीन बजे के बाद एक मीटिंग पुराने गिले शिकवे भुलवा देगी। लव लाइफ, आज नया प्रपोजल मिल सकता है। आठ बजकर पैंतालीस मिनट के बाद सुबह बहुत कुछ सकारात्मक होने की कगार पे है। मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों के लिए आज के दिन को और सकारात्मक अगर बनाना है तो उपाय हम बताएंगे, लेकिन स्वास्थ्य जान लेना जरूरी होगा। आज लीवर और किडनी से संबंधित समस्या अगर किसी को है, मिथुन राशि के व्यक्ति को, इंसान को, चाहे पुरुष या महिला, रुला सकता है। उपाय क्या करना चाहिए आपको? आज दाहिने हाथ के अंगूठे से कंठ पर हल्का सा हल्दी लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना आज? आज जबरदस्ती अपनी बात नहीं मनवाना है किसी को। पीला रंग शुभ है, बासठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कर्क राशि, 10 मई 2019 दिन शुक्रवार। आज कर्क राशि वाले शिक्षा क्षेत्र में उत्तम सफलता प्राप्त करेंगे। सफलता किस सेंस में? जैसे आज जो भी पढ़ाई करेंगे आप तैयार हो जाएगा। कोई मटेरियल आपका शिक्षा से संबंधित उलझा हुआ हो, इधर उधर हो, मिल जाएगा। कर्क राशि वालों के लिए अधूरापन दूर होगा। व्यापार की स्थिति अच्छी रहेगी। बिजनेस में आ रही बाधाएं, असमानताएं दूर हो जाएंगी। कर्क राशि वाले आज खुद प्रसन्न रहेंगे। प्राइवेट सेक्टर में नौकरी में बदलाव और उन्नति दोनों के चांसेस हैं। सरकारी क्षेत्र भी आज आपका बेहतर रहेगा। आज परफॉर्मेंस आपका अच्छा रहेगा। नए कार्यभार में आप सौंपे जा सकते हैं। कर्क राशि वालों के लिए दाम्पत्य जीवन में आज उठापटक रहेगा। किसी मित्र की वजह से आज परेशानी बढ़ सकती है। कुछ ससुराल पक्ष वाले भी आपके विरुद्ध षड्यंत्र करते हुए आ, मिल सकते हैं। लव लाइफ अच्छा रहेगा। प्रपोजल मिल सकता है, उसको एक्सेप्ट कर सकते हैं आप। परिस्थितियों को अपने पक्ष में लाने का प्रयास आपका सफल होगा। स्वास्थ्य के मामले में घुटने और कमर से संबंधित समस्याएं परेशान कर सकती हैं। कुछ हार्ट की प्रॉब्लम भी हो सकती है। उपाय के तौर पर आज आपको आटा दान करना चाहिए, गेहूं का आटा। क्या नहीं करना है आज? आज ब्लैक कलर अवॉइड करना है। सफेद रंग की शुभता है। बावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। सिंह राशि, बम बम स्थिति है। मानसिक और शारीरिक रूप से अपने आप को प्रसन्न पाएंगे। कोई बड़ा अवरोध आपके जीवन में नहीं आएगा। आज शिक्षा क्षेत्र में उन्नति प्राप्त होगी। लाभ के मार्ग कई प्रकार से प्रशस्त होंगे। धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। सिंह राशि, किसी बड़ी समस्या से बाहर निकलेंगे। कोई बिजनेस में हेल्प करेगा जो आपको बहुत शुभ और सकारात्मक रहेगा। सिंह राशि वालों के लिए बहुत बड़ी बड़ी परिस्थितियां प्रतिकूल रहेंगी, लेकिन फिर भी आप उसको अनुकूल कर सकते हैं। सिंह राशि वालों के लिए सकारात्मक ऊर्जा प्रवाहित हो रहा है और हर प्रकार से आगे बढ़ रहा है। सिंह राशि, सिंह राशि वालों की स्थिति और भी अच्छी हो सकती है। इस ऊर्जा को इसी तरह से बढ़ा बढ़ा कर रखना है। सिंह राशि, सिंह राशि वाले अगर उलझे हैं तो सुलझना भी आपको ही है। कुछ घरेलू कलह कलेश मानसिक रूप से आपको द्वंद्वित कर सकते हैं, द्वंद्वित कर सकते हैं। इस पर आपको विशेष ध्यान देना होगा। सिंह राशि, सिंह राशि वालों के लिए समझदारी एक दिखानी है। प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर को मर्ज ना होने दीजिएगा। कुछ लोग होते हैं जो सरकारी क्षेत्र में भी काम करते रहते हैं, प्राइवेट सेक्टर में भी काम करते हैं। सिंह राशि वालों के लिए दाम्पत्य जीवन सुचारू ढंग से चल रहा है, पति पत्नी का साथ एक दूसरे के साथ बना हुआ है। सिंह राशि के लिए लव लाइफ ठीक नहीं है आज, सेपरेशन के चांसेस हैं। स्वास्थ्य के मामले में कुछ हर्ट, कुछ पेट की दिक्कत परेशान कर सकती है। उपाय क्या करना चाहिए? उपाय के तौर पर बस एक चीज का ध्यान रखना है। आज प्रातःकाल वेला में भगवान विष्णु का ध्यान करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। क्या नहीं करना है आज? आज उधार किसी को मत दीजिएगा। बादामी रंग शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कन्या राशि, कन्या राशि का प्रभाव आज कुछ निगेटिव है। शिक्षा क्षेत्र में थोड़ा सा मजबूती लाने की आवश्यकता है, अधूरापन परेशान कर सकता है। कन्या राशि के लिए व्यापार क्षेत्र अच्छा है, बिजनेस में आ रही बाधाएं दूर हो जाएंगी, बिजनेस आपका अच्छा चलेगा। प्राइवेट सेक्टर में आज कुछ कानाफूसी हो सकती है, कुछ बॉस आपसे आज नाराज हो सकते हैं, किसी बात को लेकर के तू तू मैं मैं हो सकती है, कुछ लांछन भी लग सकता है। कन्या राशि 10 मई, सरकारी क्षेत्र मजबूती रहेगी आज, पकड़ रहेगी आज, अधूरेपन से बाहर निकलेंगे, धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। दाम्पत्य जीवन शुभ रहेगा, आ रही बाधाएं दूर हो जाएंगी, पति पत्नी का तालमेल बैठा रहेगा, ससुराल पक्ष सपोर्ट करेगा। कन्या राशि 10 मई, लव लाइफ उठापटक भरा है, तू तू मैं मैं बढ़ सकता है, रिश्ता टूट सकता है, शादी की चर्चा टाल दें। स्वास्थ्य, कन्या राशि, स्वास्थ्य का मामला आज शुभ रहेगा। घुटने की तकलीफ दूर हो जाएगी, पुरानी बीमारियों से मुक्ति मिलेगी, हॉस्पिटल से घर आ जाएंगे। कन्या राशि, क्या उपाय करना चाहिए? गौ माता को आज हरा चारा दीजिएगा प्रणाम करते हुए। क्या नहीं करना है आज? आज अपने मन से कोई बड़ा फैसला मत लीजिएगा। बैंगनी रंग शुभ है, बावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ। तुला राशि, शिक्षा क्षेत्र में सफलता मिलेगी आज। आज नई जगह पर कोई मतलब नए काम के लिए कोई फॉर्म वगैरह भरना है तो भर सकते हैं। आज मानसिक रूप से मजबूती प्राप्त होने के कारण शिक्षा बढ़िया चलेगी। व्यापार, मामला यहाँ उल्टा है, बड़े निर्णय टाल दीजिएगा। आज व्यापार में कुछ मामला उल्टा हो सकता है, फंस सकता है, सावधान रहने की आवश्यकता है। तुला राशि वालों के लिए बिजनेस को बहुत सोच समझकर करने की ज़रूरत है। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति अच्छी रहेगी, प्राइवेट में आ रही बाधाएं दूर हो जाएंगी, सपोर्ट मिलेगा और दोस्त की सपोर्ट से और बैंक से लोन वगैरह भी अगर लेने की कोशिश कर रहे थे तो ले सकते हैं। नया निवेश किया जा सकता है। सरकारी क्षेत्र में आज स्थिति किसी दोस्त यार की मदद की वजह से बन जाएगी, अन्यथा बहुत मामला उलट सकता था। दोपहर दो बजे के बाद परिस्थितियां अनुकूल होनी शुरू हो जाएंगी, तब तक आपको धैर्य रखना है। तुला राशि, सरकारी क्षेत्र में स्थानांतरण और प्रमोशन वगैरह की चर्चा भी ना करें। दाम्पत्य जीवन स्थिति सामान्य है। मैरिड लाइफ में पति पत्नी तालमेल बैठा रहेगा, परिवार वालों का साथ मिलेगा, एक दूसरे को समझेंगे, समर्पित रहेंगे। तुला राशि, लव लाइफ, प्रपोजल एक्सेप्ट कर सकते हैं, शादी की चर्चा बात कर सकते हैं, शाम को लड़का लड़की दिखाने का कार्यक्रम बनाया जा सकता है। स्वास्थ्य, शुगर आज बढ़ा हुआ रहेगा। उपाय क्या करना चाहिए? आज उपाय के तौर पर एक ग्रे कलर का, स्लेटी रंग का रुमाल अपने पास रख लीजिएगा, अगर संभव है शर्ट पहन सकते हैं, यही उपाय आपका है। क्या नहीं करना है आज? आज अपने मन से किसी को कोई काम मत सौंपिएगा। स्लेटी रंग शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, दिन बहुत अनुकूल है आज। चंद्रमा का कर्क में आना आठ पैंतालीस के बाद तो आपके लिए रामबाण है। शिक्षा क्षेत्र में बहुत अच्छी सफलता मिलेगी, बाधाएं दूर हो जाएंगी, इमोशनल पार्ट आपका बहुत मजबूत रहेगा, मन लगाकर पढ़ेंगे, रिजल्ट पॉजिटिव आएगा। व्यापार में भी आज पॉजिटिव रिजल्ट है। दोपहर के बाद कोई बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिल सकता है। आज सेल्फ एम्प्लॉयड्स जितने हैं, एक्टर, मॉडल, एंकर वगैरह जो भी हैं, सीए, एस्ट्रोलॉजर, इनके लिए दिन बहुत अच्छा है। व्यापार में उन्नति कई जगह से मिलेगी, धन भी आपके ऊपर बरसता रहेगा। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल रहेगी। दोपहर के बाद हो सकता है कार्यभार आप पर ज़्यादा, जिम्मेदारी ज़्यादा बढ़ जाए, जो आप बहुत मुश्किल से निभा पाएँ।
वृश्चिक राशि, दिनांक 10 मई 2019, दिन शुक्रवार। सरकारी महकमे से सपोर्ट मिलेगा। सरकारी महकमे में अगर आप काम करते हैं तो आज काम आपका सराहा जा सकता है, आपके काम की सराहना हो सकती है। आपका काम आज हर तरह से आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। वृश्चिक राशि, कई प्रकार से आपका प्रभाव, आपका वर्चस्व दिखाई देगा। दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी आज जबरदस्त तालमेल बिठाएंगे, केमिस्ट्री बाहर भी दिखाई देगी। आज प्रसन्न रहेंगे, एक्सचेंज हो सकता है गिफ्ट वगैरह। लव लाइफ की स्थिति आज जबरदस्त उछाल पर है। शादी की चर्चा फाइनल हो सकती है, एक दूसरे को समर्पित हो सकते हैं, एक दूसरे के साथ जुड़ सकते हैं। वृश्चिक राशि वालों के लिए उपाय क्या करना चाहिए बताएंगे, लेकिन पहले ये भी जान लीजिए आप, स्वास्थ्य, लीवर और किडनी से संबंधित समस्या हो सकती है आज, पेट की दिक्कत भी परेशान करेगी। उपाय के तौर पर एक ही करना है काम, एक चुटकी चीनी शुगर किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज मानसिक रूप से खुद को परेशान नहीं करना है। सफेद रंग शुभ है, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। धनुराशि, धनुराशि वालों के लिए शिक्षा क्षेत्र में आ रही बाधाएं दूर होंगी। शिक्षा क्षेत्र में आज उन्नति है, बाहर कहीं शिक्षा के लिए जा सकते हैं। आज ग्रुप स्टडी का भी दिन कहा जा सकता है। व्यापार अच्छा रहेगा, रुके धन की प्राप्ति होगी। शाम चार बजे के बाद कोई नई स्ट्रेटजी पर काम हो सकता है। धनुराशि, दिनांक 10 मई, प्राइवेट सेक्टर अच्छा रहेगा, यहाँ पर भी सफलता के संकेत हैं और दोस्ती यारी मदद करेगी। प्राइवेट सेक्टर में कहीं चेंज भी किया जा सकता है। सरकारी क्षेत्र में धनुराशि वालों को आज थोड़ा सा परेशान होना पड़ सकता है, स्वास्थ्य की दिक्कत परेशान करेगी। कार्य क्षेत्र में ही आपको तबीयत, आपकी तबीयत खराब हो सकती है, सावधानी बहुत बरतने की आवश्यकता है। देखिएगा, खान पान पर भी ध्यान दीजिएगा। और दाम्पत्य जीवन धनुराशि वालों के लिए आज अच्छा रहेगा। आज पत्नी समर्पित भी रहेंगी और पुरानी बातें भूल भी जाएंगे आप लोग। तो आज का दिन एंजॉय वाला दिन है। धनुराशि लव लाइफ, भैया यहाँ मामला गड़बड़ है थोड़ा सा। आज यहाँ पर प्रेमिका कुछ मांग सकती है और आप आनाकानी कर सकते हैं। ध्यान ये देना होगा कि उसकी मांग कितनी जायज़ है, है कि नहीं। स्वास्थ्य के लिए आज माइग्रेन की समस्या अगर है पहले से तो दिक्कत कर सकती है। कुछ स्नोफीलिया भी आपका बढ़ सकता है, कुछ न्यूरो प्रॉब्लम वाले भी आज परेशान होंगे। उपाय के तौर पर आज के दिन एक काले रंग का कोई कपड़ा, रुमाल या छोटा सा कपड़ा का टुकड़ा वैसे भी ले लीजिएगा, किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। और क्या नहीं करना आज, आज लंबी यात्रा अवॉइड करनी है। काला रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि, शिक्षा क्षेत्र में उन्नति रहेगी, व्यापार फल देगा, लाभ होगा। प्राइवेट सेक्टर बदलाव रुक जाइएगा। सरकारी क्षेत्र शुभ है। दाम्पत्य जीवन में उठापटक रहेगा, सावधान रहने की आवश्यकता है। लव लाइफ सकारात्मक है, डेट पर जा सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में घुटने और एड़ियों में तकलीफ बढ़ सकती है। उपाय के तौर पर आज किसी जरूरतमंद को भोजन कराएं। क्या नहीं करना है, अपना वाहन उधार नहीं देना है। भूरा रंग शुभ, इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कुंभ राशि, आज कई क्षेत्र में बाधाएं आ सकती हैं। शिक्षा में भी व्यापार उठापटक वाला रहेगा। बिजनेस में कोई कहीं पर धन आपका फंस सकता है, उपाय कर लीजिएगा। प्राइवेट सेक्टर में बॉस किसी बात को लेकर के नाराज हो सकता है। सरकारी क्षेत्र सकारात्मक है और लव लाइफ और मैरिड लाइफ में भी किसी अन्य का प्रवेश आज लड़ाई झगड़ा बढ़ा सकता है। स्वास्थ्य के मामले में आंखों की तकलीफ और पेट की तकलीफ हो सकती है। उपाय के तौर पर गऊ को हरा चारा दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज, आज अपनी बातें थोपनी नहीं है। हरा रंग शुभ, छाछठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। अंतिम राशि मीन। मीन राशि वालों के लिए रुके काम आज बन जाएंगे। शिक्षा क्षेत्र में उन्नति रहेगी, बड़े बदलाव की तरफ इशारा है। व्यापार में भी आज नया चेंज कर सकते हैं, नया बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। रुपए पैसे की कमी दूर होगी। प्राइवेट सेक्टर में आज बॉस आपसे थोड़े से नाराज रहेंगे। किसी के षड्यंत्र करने से आप पर आज आंच आ सकती है। सरकारी क्षेत्र में शुभ सकारात्मक बदलाव है। दाम्पत्य जीवन में आज गिले शिकवे भूल रहे हैं। गिफ्ट का एक्सचेंज होगा। पत्नी आज प्रसन्न रहेंगी, पति भी आज खुश रहेंगे। मीन राशि 10 मई लव लाइफ में स्थिति परिवर्तनशील तो है, लेकिन नया चेंज भी हो सकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज पेट और लीवर से संबंधित परेशानी रहेगी। उपाय के तौर पर आज हनुमान चालीसा का जाप कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज, आज लाल रंग अवॉइड करना है। बादामी रंग शुभ है। बासठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। चलिए जल्दी से जान लेते हैं अब आज का भाग्याक्षर। मेष छोटा आ, वृषभ चा, मिथुन सा, कर्क ताक्षर, सिंह छोटी ई, कन्या ज, तुला थाक्षर, वृश्चिक पा, धनु धाक्षर, मकर वा, कुंभ गाक्षर और मीन ता। ता से तकलीफ नहीं आएगी। फटाफट जानते हैं आज दिनांक 10 मई का सक्सेस की। गुलाब जल उल्टे कान के पास यहां नीचे लगाकर फिर घर से प्रस्थान करें। अब आज का मतलब कल का, सॉरी 11 मई का एग्जाम टिप। 11 मई को जब आप परीक्षा देने के लिए घर से निकल रहे हो तो राइट हैंड के अनामिका अंगुली से, रिंग फिंगर से अपने कंठ पर यहाँ पर हाथ, मतलब इस फिंगर को यहाँ रखकर ओम क्लीं, ओम क्लीं, K L E E N G, ओम क्लीं का जाप करना है 3 टाइम्स। एग्जाम देने जाइए, बड़ों का चरण छुएं, सब कुछ सकारात्मक होगा। थैंक यू सो मच मोहब्बत बनाए रखने के लिए। बनारस में मिलिएगा हमसे 2 दिन, 21-22 मई, और लखनऊ में 23-24 तारीख। अमृतसर कितनी कितनी तारीख? 29, 30, 31 फिक्स है, बुक कर लीजिए अपॉइंटमेंट। आपके शुभ दिन की पावन मनोकामनाओं के साथ हमें अनुमति दीजिएगा। नमस्कार, श्री राधे।